BIHAR में चुनाव पर पूरे देश की नज़र है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बातचीत हो रही है वो OWAISI, उपेंद्र कुशवाहा और मायावती के दल ने गठबंधन किया है। ग्राउंड पर अगर कैडर के हिसाब से बात करें तो सबसे मजबूत गठबंधन दिखता है, लेकिन ये सीटों में तब्दील होगी, इस पर बात करेंगे। और उपेंद्र कुशवाहा सबसे ज़्यादा नीतीश कुमार पर क्यों हमलावर हैं, क्या है वजह? कल उन्होंने परसों सबसे बड़ी हेडलाइन बनी कि BIHAR में नीतीश कुमार सीएम नहीं होंगे अगर बीजेपी जीत जाती है। सर ऐसा क्यों लग रहा है? वो तो अमित शाह कह रहे हैं कि किसी at any cost next CM Nitish Kumar अगर एनडीए को बहुमत मिले।
ऐसा नहीं कहेंगे चुनाव के समय तो भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनेगी या सुनकर भी लोग उनके साथ नहीं जाएंगे। जानबूझकर ऐसी बात की जा रही है उनकी ओर से। नीतीश कुमार का बैकवर्ड फेस देखकर बैकवर्ड लोग वोट दे दें, दलित लोग वोट दे दें, और चुनाव के बाद की उनकी रणनीति दूसरी है और साफ-साफ दिख भी रहा है। आ, उनके कई कद्दावर नेता अलग पार्टी में जाकर चुनाव लड़ रहे हैं जेडीयू के खिलाफ, बीजेपी के कद्दावर नेता। और चारों तरफ से जो कोशिश है, कोशिश दिख रही है सीधे परसेप्शन में है, लोगों के बीच है मैसेज धीरे धीरे, अब बात कोई छिपी हुई नहीं है कि चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी के लोग नीतीश कुमार जी को पीछे करेंगे, अपना मुख्यमंत्री बनाएंगे। और इस चुनाव के दरमियान भी उनका पूरा प्रयास है कि नीतीश कुमार जी की सीट कम से कम आए, कम से कम नीतीश कुमार जीत पाएँ, ताकि उस वक्त कहने के लिए भी हो जाएगा कि भाई आप कम सीट जीत पाए हैं इसलिए अब हमको दीजिए।
तो क्या वो जो आ, कोई सवर्ण सीएम वाला जो परसेप्शन बनाया जा रहा है कि BIHAR में अब कोई पिछड़ा दलित या माइनॉरिटी से नहीं, कोई सवर्ण सीएम का वक्त आ गया है?
भारतीय जनता पार्टी की ओर से कोई आवेगा, वो भले बैकवर्ड हो कोई हो, अब बीजेपी के ऊपर है कि किसको बीजेपी लाएगी, लेकिन uttar pradesh का सीन तो लोगों ने देखा है। uttar pradesh में जब चुनाव हो रहा था विधानसभा का, तो उस समय बैकवर्ड समाज के एक व्यक्ति को वहाँ का अध्यक्ष बनाकर एक मैसेज दिया गया कि सरकार बनेगी तो यही व्यक्ति मुख्यमंत्री होगा। लेकिन चुनाव परिणाम आने के बाद उस व्यक्ति को पीछे कर दिया गया और योगी जी आगे आ गए और योगी जी मुख्यमंत्री बन गए। तो सीधा यही बीजेपी करने वाली है। अगर
सर एक मैं लगातार पिछले दस बारह जिलों में घुमा, लोग कह रहे हैं कि जो गठबंधन था ये आपका MAHAGATHBANDHAN, उसमें से उपेंद्र कुशवाहा का जाना एक बड़ा डैमेज कंट्रोल है उस गठबंधन के लिए। तो क्या ऐसी मजबूरी हो गई थी, क्योंकि आप तो सोशल जस्टिस के बड़े पैरोकार हैं?
देखिए, सोशल jsutice के पैरोकार हम थे, हैं और रहेंगे, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है, दो राय नहीं है। लेकिन आरजेडी के नेतृत्व में और आरजेडी के खास करके लालू जी के परिवार का कोई व्यक्ति नेतृत्व करे तो किस तरह का शासन चलेगा सब लोगों को मालूम है। भ्रष्टाचार के मुकदमा में घिरे हुए हैं अभी भी। लालू जी तो खैर जेल में बंद है, अलग बात है, लेकिन जिसके नाम पर चुनाव की बात आरजेडी कर रहा है उनके ऊपर भी इतने सारे मुकदमे हैं। तो ऐसी परिस्थिति में और फिर पंद्रह साल उनका लोगों ने देख लिया है, उस वक्त आ, क्या स्थिति BIHAR की रही है, तो फिर से लोग उनकी ओर वापस नहीं जाना चाहेंगे, यह बात सच है। और यही हमने उस वक्त MAHAGATHBANDHAN में लोगों से कहा भी कि भाई नेतृत्व बदलिए तो उस पर हम विचार कर सकते हैं, लेकिन नेतृत्व बदलने पर कोई वहाँ सहमति नहीं बनी या विचार भी नहीं हुआ, तो इस परिस्थिति में हम अलग हो गए।
मतलब तेजस्वी यादव आपको मंजूर नहीं थे एज ए सीएम?
हाँ बिल्कुल, देखिए हमको मंजूर होने और न होने की बात अलग थी, BIHAR की जनता को मंजूर नहीं है, क्योंकि पुराना पंद्रह साल सोच कर भी लोग सिहर जाते हैं। और आप देख सकते हैं कि यही कारण है कि नीतीश कुमार जी पंद्रह साल बनाम पंद्रह साल जो शुरू किए, उसके पीछे वही था कि पंद्रह साल पुराना दिन याद करके लोग तेजस्वी के साथ नहीं जाएंगे। और वाकई लोगों में इस तरह का चल भी रहा था कि आखिर क्या करें, नीतीश जी को भी हटाना है और तेजस्वी के नेतृत्व में MAHAGATHBANDHAN, एक तरफ कुआं एक तरफ खाई, तो हम जाएंगे कहाँ। तो इसलिए लोगों के मन की जो आशंका है बिल्कुल सच आशंका है। तो हमको भी लगा कि फिर वहाँ सीधे जा कर के हार, हारने की लड़ाई लड़ना तो उसका कोई मतलब नहीं है।
ये दलित, मुस्लिम और और पिछड़ा आपका एक अलायंस था, क्या लगता है ये लोग मुझे पूछ रहे हैं कि इस चुनाव में तो मुझे नहीं पता, लेकिन क्या ये कंटिन्यू करेगा, क्योंकि लोगों को बहुत, लोग बहुत होपफुल हैं अगर इस तरह के अलायंस बनता है।
हाँ, निश्चित रूप से कंटिन्यू करेगा। अभी हम हमारा जो गठबंधन है बिल्कुल नेचुरल गठबंधन है, इसलिए यह कंटिन्यू करेगा।
एक सवाल है सर कि लो जो परसेप्शन है, जो दिल्ली में मीडिया का परसेप्शन है कि बीजेपी की प्लानिंग है कि चूँकि दलित और मुस्लिम दो ऐसी कम्युनिटी आज बन गई है, वो मेरे सर्वे में है, वो किसी कीमत पर बीजेपी के साथ नहीं जाना चाहते हैं। और BIHAR में पिछड़ा समाज भी इस बार देख रहा हूँ कि वो राम मंदिर का मुद्दा हो या तीन सौ सत्तर, उसे उसको इंटरेस्ट नहीं है, बेरोजगारी बड़ा मुद्दा बन रहा है BIHAR में। ऐसी स्थिति में आपको क्या लगता है, लोग कह रहे हैं कि चिराग पासवान अलग चुनाव लड़ रहे हैं ताकि दलित वोट बीजेपी को ना मिले तो आरजेडी के साथ भी ना जाए, और उपेंद्र कुशवाहा और OWAISI और मायावती इसलिए एक साथ आई हैं कि लोग भी चाहते हैं कि किसी तरह से बीजेपी की सरकार बने, तो आप सबसे ज़्यादा डैमेज कर रहे हैं और बीजेपी को फ़ायदा हो रहा है।
<laughs> देखिए, मैं सच बताऊं तो आरजेडी और बीजेपी के बीच डीलिंग है। किस तरह से तेजस्वी यादव मंच से गरज कर बोल रहे हैं कि 9 तारीख को लालू जी को बेल मिल जाएगा, किस आधार पर बोल रहे हैं? तेजस्वी यादव कोर्ट हैं, न्यायालय हैं, कैसे बोल रहे हैं? देखिए, कहीं ना कहीं अंदर में अंडरस्टैंडिंग है कि मुकदमा में हम राहत देंगे और आप थोड़ा धीरे चलिए पॉलिटिक्स में, और चुनाव के बाद देखिएगा कि ज़रूरत पड़ी तो भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर के आरजेडी सरकार में शामिल होगा, भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री बने, इस बात को लेकर बीजेपी आगे आएगी और झक मारकर तेजस्वी यादव को उनके साथ जाना पड़ेगा। बीजेपी का डंडा शुरू हो गया है कि केस में राहत पाओ और हमारा साथ दो।
अगर अगर हंग विधानसभा होती है, ट्रायंगुलर मामला होता है, तो आपकी क्या भूमिका होगी? आप क्या स्टेप लेंगे? क्या नीतीश कुमार के साथ जाएंगे? क्योंकि आपके कैडर वोट में रोहतास, काराकाट सब आया हूँ, वो आपको वोट कर रहे हैं, तो उस परिस्थिति में आपकी क्या भूमिका होगी? आप क्या बीजेपी के साथ जाएंगे, जेडीयू के साथ जाएंगे या आरजेडी के साथ भी जा सकते हैं, या सारे ऑप्शंस खुले रहेंगे?
देखिए, हम किसी के साथ जाएंगे इस बात को लेकर के चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। हमारा मकसद है जो हमारा गठबंधन है, उस गठबंधन की सरकार बनाना, और इसी के लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें हम सफल होंगे।
तो कैडर के हिसाब से बात करें तो OWAISI, मायावती और उपेंद्र कुशवाहा एक मजबूत गठबंधन है। अगर ये लॉन्ग टर्म वोटों में तब्दील, लॉन्ग टर्म में गठबंधन चलता है और अगर ये वोटों में तब्दील होता है तो BIHAR के चुनाव जो जो आपको दिखाए जा रहे हैं टेलीविज़न अखबार में जिस तरह के ओपिनियन, उसके अलग हो सकते हैं। ग्राउंड पे आपको जाना चाहिए, बात करनी चाहिए। ये तो तय है कि नीतीश कुमार को इस चुनाव में सबसे ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ सकता है। उपेंद्र कुशवाहा उनके बहुत करीबी नेताओं में से रहे हैं, लंबा समय रहा है और वो सबसे ज़्यादा नीतीश कुमार पर ही हमलावर हैं। कैमरामैन तारा दत्त के साथ शंभू कुमार सिंह, national Dastak, पटना।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।